FINANCE BUSINESS के बारे में बहुत सारी बातें हो रही है, कंटिन्यूअसली लोगों के कॉल आ रहे हैं, वो चाहते हैं कि FINANCE BUSINESS करे, लेकिन आज का वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें मैं बताने वाला हूं। अगर एक बार में ठीक से नहीं समझ में आए तो रिवाइंड करके वापस देखिएगा और जितना देखिएगा ध्यान से देखिएगा। आज का वीडियो आपको जिता सकता है। तो देखिए, FINANCE BUSINESS Start करना है तो क्या करना पड़ेगा। सबसे पहली बात यह कि FINANCE BUSINESS provide loans to individual and commercial customers for a variety of reasons. इसका मतलब इंडिविजुअल को भी प्रोवाइड करते हैं, कमर्शियल कस्टमर को भी प्रोवाइड करते हैं। और रीजन क्या-क्या हो सकता है, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। पर्सनल रिक्वायरमेंट हो सकती है, बिजनेस रिक्वायरमेंट हो सकती है, वो रिटेल स्टोर के लिए हो सकता है, स्मॉल बिजनेसेस के लिए हो सकता है, लार्ज फर्म के लिए भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, कमर्शियल लोन से क्या बेनिफिट होता है, उससे बिजनेस स्टैब्लिशमेंट करने में सुविधा होती है, नया ऑफिस बनाने में सुविधा होती है। अब आते हैं पर्सनल लोन पे। पर्सनल लोन कोई भी व्यक्ति क्यों लेगा, या तो शादी के लिए लेगा, या होम के लिए लेगा, स्टूडेंट के एजुकेशन के लिए लेगा, या फिर गाड़ी खरीदेगा, राइट। तो ये पर्सनल लोन में आ जाएगा। नया FINANCE BUSINESS अगर हम लोग चालू करने वाले हैं तो टारगेट कस्टमर का नीड हमको पता रहना चाहिए, प्रोडक्ट लाइन को कॉम्प्रिहेंसिवली पता रहना चाहिए कि एग्जैक्टली कौन सा चीज हमको देना और देना चाहिए। और सॉलिड बिजनेस प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है। बिजनेस प्लान अगर आप लोग बिना बना के FINANCE BUSINESS का सोच रहे हो, बहुत असुविधा हो जाने वाली है। बिजनेस प्लान के लिए आप हमारे पास आ सकते हैं प्रोफेशनली, और बिजनेस को पहले दिन से समझ के बिजनेस का प्लानिंग के अनुसार अगर आप चलेंगे तब FINANCE BUSINESS में आप सक्सेस जरूर होने के चांसेस बनते हैं। और एक चीज और बता दूं, बिजनेस प्लान जो रहेगा वो ये बताता है कि कंपनी का जर्नी कैसा होगा सक्सेस के तरफ, राइट। अब इसके अलावा FINANCE BUSINESS को स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी रूल्स उनके लिए एप्लीकेबल होता है वो रूल्स को उनको फॉलो करना जरूरी है। अब मैं चार स्टेप्स बताने वाला हूं, जो चार स्टेप्स फॉलो करने से FINANCE BUSINESS सही तरीके से Start हो सकता है, सक्सेस की राह पर चल सकता है। तो सबसे पहला ये सिलेक्ट ए FINANCE COMPANY स्पेशलिटी। इसका मतलब कौन से टाइप का लोन में स्पेशलाइजेशन उस FINANCE BUSINESS का, आपका FINANCE BUSINESS का होना चाहिए, उसको आप देखिए और उसको एकदम चमकाना है, क्योंकि आप अगर हर कैटेगरी में लड़ाई करोगे तो पीछे रह जाओगे। एक स्पेशल कैटेगरी आपको चूज करना है जिसमें आप जीत जाओ। इसका मतलब है हर टाइप के स्पेशलिटी में अलग टाइप से पैसे की जरूरत पड़ती है, मार्केटिंग की जरूरत पड़ती है और ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट होती है। काम किस तरीके का होगा, कितने टाइम का प्रोसेस का टाइम लगेगा, उसमें क्या-क्या चीजें होने वाली है, और जो ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंटेशन का हो चाहे प्रोसेसिंग का हो, वो वेरी करता है टाइप ऑफ लोन के अनुसार। Focusing on a single business model is critical. इसका मतलब कोई एक सिंगल बिजनेस मॉडल पे बहुत अच्छे से ध्यान देकर हम लोग को उस बिजनेस मॉडल को हमारा यूएसपी बनाना चाहिए, जो हमारे कंपनी में सबसे बेस्ट तरीके से, सबसे बेस्ट प्रोडक्ट के जैसे उसको ट्रीट करना चाहिए, राइट। अब जैसे प्राइवेट कंपनीज होती हैं वो लोकल मॉर्गेज ब्रोकर भी हो सकते हैं जो कि स्पेशलाइज करते हैं रीफाइनेंसिंग में। अब देखिए, लोकल मॉर्गेज ब्रोकर भी स्पेशलाइज कर सकता है रीफाइनेंसिंग में। फैक्टरिंग कंपनीज भी हो सकती है जो फाइनेंशियल अकाउंट रिसीवेबल्स को फैक्टर कर सकते हैं। नेक्स्ट है the decision to pursue a FINANCE COMPANY specially should be based upon Interest, your experiences and the likelihood of success. जब भी आप डिसाइड करेंगे FINANCE BUSINESS करना है तो उसके तीन इंपॉर्टेंट पहलू हैं। सबसे पहला आपका इंटरेस्ट होना चाहिए, दूसरा आपका एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तीसरा आपको सक्सेस पाने की पूरी उम्मीद भी रहनी चाहिए, क्योंकि उम्मीद रहेगा तब जाकर आप उसके लिए काम करोगे और आपको पॉसिबिलिटी आपको वास्तविक सक्सेस दिलाने वाला है। बहुत सारे FINANCE COMPANY जो रहती है वो किसी कंपनी का कोई एम्प्लॉय ने उसको बनाया होता है, जैसे अंडर, अंडर राइटर हो सकता है, कोई लोन ऑफिसर हो सकता है, ब्रोकरेज एसोसिएट हो सकते हैं, ये बनाते हैं कंपनीज को। तो उनको ये स्टेप्स जरूर फॉलो करना चाहिए क्योंकि वो किसी ना किसी एक जगह पर वो काम किए हुए रहते हैं, लेकिन कंप्लीट स्टेप ये जो मैं आज बता रहा हूँ। नेक्स्ट है consider the business speciality that attracted you. इसका मतलब ये हुआ कि आपने बिजनेस करने का सोचा ही क्यों, क्योंकि आपको कुछ ना कुछ बहुत अच्छा लगा होगा, किसी जगह पे आपको लगा होगा ये बहुत सही काम है, इसमें बहुत सही पैसा है, लेकिन वो क्यों लगा था आपको, कौन से प्रोडक्ट के कारण लगा था, ये आपको एक बार मंथन करने की जरूरत है, सोचने की जरूरत है, उसको पेपर में राइट डाउन करिए और ये देखिए कि is there any opportunity to create the same business in the new area. जो बिजनेस आप अपने एरिया में कर रहे हो क्या और एक नया बिजनेस आ सकता है, या फिर अगर कोई और कर रहा है और आप आना चाहते हो तो आ सकता है कि नहीं आ सकता है। और इसी के साथ में जितने एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसका भी एनालिसिस होना चाहिए। इसका मतलब दो एनालिसिस बोला मैंने, एक अगर कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको एनालिसिस करिए ताकि आप आ सकते हो कि नहीं, और अगर आप वहां पर बिजनेस में आ गए हो तो नया बंदा अगर घुस जाए तो भी हमको दिक्कत ना हो, वैसा प्लानिंग हमको करना चाहिए, राइट। अब दूसरा पॉइंट पे आते हैं कि कंफर्म द बिजनेस अपॉर्चुनिटी। जब आपने पहला स्टेप पार कर लिया तो फिर उसके बाद आता है बिजनेस अपॉर्चुनिटी को कंफर्म करना। इसका मतलब ये हुआ कि क्लाइंट को अट्रैक्ट करने का पूरा प्लान हमारे पास होना चाहिए और प्रॉफिट का प्लान भी हमारे पास होना चाहिए। और मार्केट, जो मार्केट है आपका, जो एरिया में आप काम करना चाहते हो, जितने जियोग्राफिकल लोकेशन में काम करना चाहते हो, उसका रिसर्च जरूर करिएगा, प्रॉपरली रिसर्च करिएगा, ऊपर ही ऊपर मत देखिएगा। रिसर्च मतलब रिसर्च लोगों को भेजिए, अपने विश्वसनीय लोगों को भेजिए, या फिर आप खुद जाइए शुरुआती तौर पे रिसर्च करिए, अलग-अलग जगह विजिट करके, पब्लिक का रिव्यू देखकर, गूगल का थोड़ा सा सहारा लीजिए, और जो जो चीजें प्रामाणिक हो, जिसको आप पक्का इंश्योर कर सकते हैं, उसका रिसर्च आप जरूर करिए या करवाइए, राइट। और उसमें क्या देखना पड़ेगा, मार्केट कितना बड़ा है और मार्केट में कितने क्लाइंट है पोटेंशियली, क्या मार्केट का जो रेट है, प्राइसेस स्टेबल है कि नहीं, और मार्केट किसी स्पेसिफिक जियोग्राफिकल एरिया तक लिमिटेड है या फिर उस काम को और ज्यादा फैलाया जा सकता है। How do existing companies attract and serve their customers, अभी जो कंपनीज काम कर रही है वो किस तरीके से कस्टमर को अट्रैक्ट करती है और कैसे उनका हेल्प करती है या फिर उनको सर्विस प्रोवाइड करती है। और एक चीज है, how do competitors differ in their approach to marketing and service features. इसका मतलब कॉम्पिटिटर आपसे क्या अलग कर रहा है ये भी जरूर देखिए, और जो अलग कर रहा है उसमें वो आपसे अगर अच्छा है तो हमको सोचने की जरूरत है, और अगर हम अच्छे हैं तो हमको अपनी अच्छाई को बढ़ाते जाना पड़ेगा, राइट। और हमको आइडेंटिफाई क्या करना पड़ेगा, टारगेट मार्केट आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, स्पेसिफिक कस्टमर आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जिसको आप सर्विस प्रोवाइड करने वाले हो।
आपको नीड एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि ये जरूरत मार्केट की है, उसको खुद एक्सप्लेन करिए अपने आप को और उसको कैसे पूरा करोगे उसका प्लान बनाइए। आपको अपने स्पेशलाइजेशन को भी कंफर्म करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर रिसर्च के अनुसार ऐसा लगता है कि स्मॉल स्टार्टअप बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, उनको लोन की जरूरत पड़ रही है, तो फाइनेंशियल प्रोडक्ट इस तरीके से बनाए जिसमें स्टार्टअप वाला शब्द भी आ जाए। जितने लोग स्टार्टअप कर रहे हैं वो आपके पास मूव करने का सोचेंगे, आप स्टार्टअप के स्पेशलिस्ट कहलाए जा सकते हो, राइट। नेक्स्ट है consider the companies already in the competitive space. अभी जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं उनको कंसिडर करिए, वो क्या-क्या चीजें कर रहे हैं उसको प्रॉपरली स्टडी करिए, वो कंपनीज कौन से प्रोडक्ट में स्पेशलिस्ट है। सिमिलर मार्केट शेयर्स में indicate a slow growing market. इसका मतलब जिस चीज में वो स्पेशलिस्ट हैं आप उसी में अपने आप को स्पेशलिस्ट बताने की कोशिश कर रहे हो, कैटेगरी चेंज नहीं कर रहे हो, तो मार्केट स्लो हो सकता है, एक दूसरे के बिजनेस को कट थ्रोट कंपटीशन कर सकते हैं, वो नहीं करना चाहिए। तो इसमें टिप क्या है, identifying your target market will require you to identify key demographics that are currently underserved. इसका मतलब यह है कि जब भी आप टारगेट मार्केट को सोचें तो ऐसे चीजों को देखिए जिसको अभी तक एड्रेस नहीं किया गया, जो प्रॉब्लम को अभी तक एड्रेस नहीं किया गया, जो नीड को एड्रेस नहीं किया गया, जो मानसिकता के अनुसार जैसा लोन होता है वैसा अभी तक नहीं दिया गया, वैसा फाइनेंशियल प्रोडक्ट नहीं दिया गया, उसको आप देखिए। तीसरा चीज है identify the business requirement. Business process को चलाने के लिए डे टू डे ऑपरेशंस में कैसे लोगों की जरूरत पड़ेगी, कैसे खर्चों की जरूरत पड़ेगी, जैसे मार्केटिंग में क्या खर्चे लगेंगे, लोन ऑफिसर्स में क्या खर्चे लगेंगे, अंडरराइटर्स को क्या लगेगा, क्लर्क्स और अकाउंटेंट्स, और कौन-कौन से लोग लगने वाले हैं, ये सारा चीज आइडेंटिफाई करना है। Next, will potential clients visit a physical office. क्या आपका जो पोटेंशियल क्लाइंट्स है वो आपके फिजिकली कभी आपके ऑफिस में आएंगे या फिर ऑनलाइन कम्युनिकेशन उनको अच्छा लगेगा, या फिर दोनों तरीके से आप अप्रोच करना चाहते हो, या आपको डिसाइड करना पड़ेगा। जब आपने ये तीन स्टेप कर लिया है तो चौथा चीज है crunch the numbers. How much capital exactly कितना पैसा आपको चाहिए ये आपको देखना पड़ेगा। हर क्लाइंट से आप कितना रुपए ऑन एन एवरेज कमाना चाहते हो, आरपू बोलते हैं एवरेज रेवेन्यू पर यूनिट, या फिर एक्सपेक्टेड रेवेन्यू पर यूनिट कितना आने वाला है ये आपको देखना पड़ेगा। इसके अलावा ब्रेक इवन पॉइंट कब आएगा, कितना आप लोन बांटोगे तो फिर आपका खर्चा और प्रॉफिट समान हो जाएगा, क्योंकि उससे ज्यादा अगर काम करेंगे तभी आपको प्रॉफिट हो सकता है। प्रॉफिटेबिलिटी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कितना परसेंट आप कमाते हो, कितना परसेंटेज में, कितना अमाउंट में आप कमाते हो, ये चीज आपको पहले से ही डिफाइन करके चलना पड़ेगा और इसकी पॉसिबिलिटी भी रीजनेबल रहनी चाहिए। इसका मतलब लाभ होने की संभावना प्रॉपर होनी चाहिए। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि डेवलप फाइनेंशियल प्रोजेक्शंस। अगर आपने फाइनेंशियल प्रोजेक्शंस नहीं बनाया, फाइनेंशियल प्लान नहीं बनाया, आपने कभी सोचा ही नहीं कि बिजनेस कैसे चलेगा, केवल एक तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप निकल पड़े बाहुबली बनके, तो बिल्कुल आप रुक जाइए। अगर हमारी मदद चाहिए तो हमारे पास आइए, या फिर आप जिससे भी जाए मदद लीजिए, लेकिन सामने वाले को पूरा पता रहना चाहिए कि एग्जैक्टली FINANCE BUSINESS कैसे होता है, कहां पर कौन-कौन सी चीजें होती हैं, कौन सा काम करना जरूरी है, कौन सा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, प्रेजेंट प्लान क्या होगा, फ्यूचर प्लान क्या होगा, हर चीज में आपकी मदद होनी चाहिए। क्योंकि आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। तो बने रहिएगा मेरे साथ, comment करिएगा, share करिएगा। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।